हेलो गाइस, व्हाट्सअप, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो लेक्चर में। ये हमारा CAPF का लेक्चर एमसीक्यू सीरीज जो चल रहा है लक्ष्य क्या, इसमें हम लोग लेक्चर फोर लेकर आपके लिए आए हैं। ठीक है, आपको इस वीडियो में जो पीपीटी यूज किया गया वो आपको पीडीएफ में, सॉरी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे इस आ, जो AVKS का टेलीग्राम चैनल उसको वहां पे ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, बाकी आपको पीपीटी वहां भी मिल जाएगा। क्वेश्चन क्या इस पे चलते हैं। ठीक है, क्वेश्चन पहले समझते हैं हम लोग अच्छे से। वन सेकंड थोड़ा रुक जाएंगे। हाँ, तो क्वेश्चन क्या है समझिए। देखिए, स्टॉक मार्केट से यानी शेयर बाजार से हम लोगों ने क्वेश्चन लाया आपके लिए। तो देखना है, सबसे पहले कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले हमें डायरेक्टिव पे ध्यान देना जरूरी होता है। कहीं कहीं नोट लिखा होता है, कहीं कहीं अगर मान लीजिए अगर कहीं नोट लिखा और आपने नोट आपको आपने इसको करेक्ट समझकर डायरेक्टिव के रूप में आपने नोट को ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन सॉल्व किया तो ये क्या होगा, आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। इसलिए जानना जरूरी है कि डायरेक्टिव क्या है सबसे पहले। तो नीचे दिए गए कथनों में से कौन सही है? FTSE 100 is a stock exchange of London which monitors European market activities. यानी FTSE 100 लंदन का एक स्टॉक एक्सचेंज है जो यूरोपीय बाजार की गतिविधियों पर नजर रखता है। बात यह आती है कि आखिर ये जिसे हम बोल सकते हैं कि FTSE होता क्या है। देखिए, फाइनेंशियल टाइम्स स्टॉक एक्सचेंज इसको बोला जाता है। निक्की के बारे में उतनी जानने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है, इसका नाम थोड़ा चाइनीज टाइप का है। तो Nikkei is related to Singapore stock exchange. Nikkei जो है सिंगापुर स्टॉक एक्सचेंज से संबंधित है। मिडेक्स बिलोंग्स टू जापान, ठीक है, मिडेक्स जापान का है। बीसी यानी Bombay stock exchange does not belong to Sensex, है ना, बीएसई सेंसेक्स से संबंधित नहीं है। तो ऑप्शन इसमें कौन सही होगा, कौन सही है? नोट के बारे में बात नहीं किया जा रहा है, कौन नहीं सही है इस बारे में नहीं, कौन सही है, ठीक है, तो ऑप्शन ए होगा, है ना। तो ऑप्शन ए आप इसको बोल सकते हैं कि FTSE 100 is a stock exchange of London which is monitors European market activities. आगे बढ़ते हैं मित्रों, हमारा जो CAPF paper 2 का OLP जो बैच है वो शुरू हो चुका है, जिसमें सीरीज शुरू हो चुका है, जिसमें आपको पेपर टू का क्लास मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगा, पेपर टू का बुक मिलेगा। पेपर टू का बुक फ्री है, ये आपके लिए है। कंप्लीट OLP बैच शुरू हो चुकी है, पेपर वन, पेपर टू और टेस्ट सीरीज की आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। वैलिडिटी टिल एग्जाम है ये, इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों होगा, ठीक है। तो ये चीज़ का आपको समझना है। आप हमारे इस ऐप को, जो हमारा ऐप है AVKS का, आप इस लिंक पर जाकर या फिर आप डायरेक्टली AVKS भी अगर टाइप करते हैं तो आपको ये कहाँ मिल जाएगा, हमारे सॉरी प्ले स्टोर पे आपको ये मिल जाएगा। ऑनलाइन से, ऑनलाइन या क्लासरूम रिलेटेड क्वेरी या फिर एग्जाम रिलेटेड क्वेरी कुछ भी है, आप उसको जाकर हमारे इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। और साथ ही साथ लक्ष्य टेस्ट सीरीज शुरू हो चुका है, 2021 का टेस्ट सीरीज है, ठीक है, जिसमें पेपर वन पेपर टू का होगा। सबसे पहले हैप्पी होली ऐसे गुजर चुकी है, 26 से 31 तक आपका ऑफर चलेगा, जिसमें आप ये कूपन कोड यूज कर सकते हैं, स्पेशल ऑफर है। और ये अभ्यास फुल OLP paper two OLP लक्ष्य टेस्ट सीरीज चल रही है, इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं ज्यादा जानकारी के लिए। क्वेश्चन क्या आगे समझते हैं।
मित्रों क्वेश्चन है अगला कि which of the following index is not matched correctly, कौन अच्छे तरीके से मेल नहीं खाता, इस पे ध्यान देना है। S E T Thailand, J S J C I Japan, Nasdaq है ना America, T S E C Taiwan. Option कौन होगा सही? जापान होगा, जी जी एस जे एस आई, ठीक है। अब ध्यान देना है कि J S I is a joint index of Indonesia and Jakarta, ठीक है। जे एस आई इंडोनेशिया और जकार्ता का एक संयुक्त सूचकांक है। अब बात आती है कि sir S E T, J S I, Nasdaq और टी एस ई सी के बारे में बता दीजिए। देखिए मैं बताने के लिए बता दूंगा, लेकिन समय काफी ज्यादा हो जाएगा। मेरा ये टारगेट है कि कम से कम पंद्रह मिनट मैक्सिमम जाना चाहिए इस वीडियो का लेंथ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि what is called blue chip, यानी companies which are run by large corporate houses, वे कंपनियां जो बड़े कॉर्पोरेट घरानों द्वारा चलाई जाती हैं। वे company which shares always provide provides profits, एक कंपनी जिसका हिस्सा हमेशा लाभ प्रदान करता है। अ मल्टीनेशनल कंपनी, एक बहुराष्ट्रीय company. A company which is listed on a foreign stock exchange, यानी ये कंपनी जो एक विदेशी स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध है। तो सिंपल है भाई, यहाँ पे इसका ऑप्शन क्या होगा? बी होगा, ठीक है, बी होगा, यानी एक कंपनी जिसका हिस्सा हमेशा लाभ प्रदान करता है, यानी a company which always provides profit to its share holders, and एक कंपनी जो हमेशा अपने शेयर धारकों को लाभ प्रदान करती है। मित्रों एक चीज मुझे बताना था आप सभी को, ये जो भी क्वेश्चन यहाँ पे लाया जा रहा है ना, ये क्वेश्चन ऐसे नहीं कि सिर्फ अपने से बना दिया फिर कहीं से भी उठा कर लाया जा रहा है, ऐसा नहीं है। इस प्रकार की क्वेश्चन लाइकवाइज इस प्रकार की क्वेश्चन जो है पहले भी आ चुकी है पिछले दस सालों में, इसलिए जो सिलेक्टेड क्वेश्चन है, गेस्ट क्वेश्चन है, वो उठाया जा रहा है ताकि आपको इससे काफी मदद मिले। साथ ही साथ हम लोग एक ऐसी सीरीज शुरू करने वाले हैं फाइव ईयर के जो जितने क्वेश्चन है लास्ट फाइव ईयर का पेपर वन का, उसको ध्यान में रखते हुए, है ना, हम लोग उसको एनालाइज करते हुए देखेंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं किस-किस सेक्टर से। आप विश्वास नहीं करेंगे, हमारे जो, अ, हम लोग सर्किल में जब हम सभी तैयारी करते थे हमारे ग्रुप के लोग, तो हम लोग ऐसे ही करते थे और हमारे जितने भी आज फ्रेंड्स हैं सब अच्छे अच्छे पोस्ट पे चले गए हैं विद इन टू, अ, टू ईयर्स, है ना, यानी एक दो साल के प्रिपरेशन के अंदर चले गए। लाइक, अ, आप यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, आदित्य हो गए, है ना, चिराग गर्ग वगैरह, तो ये सारे लोग हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, consider the following statement. Note, ये सब यहाँ नहीं लिखा है, यहाँ पे डायरेक्टली लिखा है ट्रू, इसमें आपको कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है उसको चूज करना है। Bombay stock exchange establish in 1975, 1875 में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना हुई। Bolt is the automatic online trading system of BSE, यानी Bombay stock exchange. Bolt BSE के स्वचालित ऑनलाइन ट्रेडिंग प्रणाली है। Sensex consist thirty largest most actively companies, यानी सेंसेक्स में तीस सबसे बड़ी और सबसे सक्रिय कंपनियां हैं। भाई कौन इसमें सही है, सत्य कौन है? तो सिंपल है, one two three, one two, two three and one three, ये ऑप्शन है आपके पास, तो ऑप्शन ए इसका सही होगा, यानी वन टू थ्री, यानी तीनों सही है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सिंबल है बीएसई का, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का, है ना, ऑक्स के जैसा यहाँ पे दिया हुआ है, और ये चीज है सिंपली आपने देख लिया। अगला क्वेश्चन क्या है इस पे देखिए, When management, यानी पहले तो देना निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। कथन क्या है? When management and ownership are separated it is called demutualisation. जब प्रबंधन और स्वामित्व को अलग कर दिया जाता है तो इसे डीम्यूचुअलाइजेशन कहा जाता है। National stock exchange is located in Delhi. राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज दिल्ली में स्थित है। निफ्टी कंसिस्ट फिफ्टी कंपनीज, निफ्टी में पचास कंपनियां शामिल है। इसमें से कौन सत्य है, ट्रू कौन है? तो देखिए वन टू थ्री, इसमें वन थ्री सही है, क्योंकि इसमें जब मैनेजमेंट और ऑनरशिप अलग होते हैं तो इसको डिम्यूचुअलाइजेशन कहा जाता है, आपको मालूम होगा पहले से भी, ठीक है। निफ्टी 50 कंपनियों को लेकर चलती है, ये चीज आपको मालूम होना चाहिए। एनएसई का जो है ऑफिस कहाँ पे है, ये चीज आप लोग बताइए, बहुत सारे लोगों को मालूम। कैपिटल सिटी ऑफ इंडिया कहाँ कहाँ है, वो मैंने हिंट दे दिया, वहीं से चूज कर लीजिए, आपका इसको पूरा डिटेल आपको मिल जाएगा कि कहाँ पे इसकी ऑफिस है। मित्रों आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन जो है the money market where डेब्ट and stocks are traded and maturity period is more than a year is known as, यानी मुद्रा बाजार जहां ऋण और स्टॉक का कारोबार किया जाता है और परिपक्वता अवधि एक वर्ष से अधिक होती है, उसे क्या कहा जाता है? क्या लोन टर्म मार्केट कहा जाता है यानी दीर्घकालिक बाजार, या काउंटर मार्केट यानी काउंटर बाजार कहा जाता है, या कैपिटल मार्केट यानी पूंजी बाजार कहा जाता है, या शॉर्टर टर्म मार्केट यानी अल्पकालिक बाजार कहा जाता है। सिंपल है मित्रों, इसको पूंजी बाजार कहा जाएगा। यानी the money market where डेब्ट and stocks are traded and maturity period is more than a year is known as capital market. ज्यादातर ये घटनाएं कैपिटल मार्केट में ही होती है, ये स्थिति आपको ज्यादातर जो है देखने को मिलेगी कैपिटल मार्केट में। अगला question, which of the following is responsible for the fluctuation in the Sensex, यानी सेंसेक्स में उतार चढ़ाव के लिए निम्नलिखित में से कौन जिम्मेदार है, है ना? क्या वर्षा है, क्या मौद्रिक नीति है, राजनीतिक अस्थिरता है, या ऊपर के सभी? क्या रैन वर्षा यानी मॉनेटरी पॉलिसी, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, या इनमें से सभी कोई? All of the above, all of the above होगा, ठीक है, क्योंकि ज्यादातर देखा गया है जब आप इस प्रकार का क्वेश्चन आए और आपको कुछ ना आए, कुछ भी नहीं आ रहा एग्जाम में, तो ज्यादा चांस है कि ऑल ऑफ the above होगा, सेवेंटी परसेंट चांस होता है, ठीक है, ये चीज ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, Which of the following word does not belong to the stock exchange, यानी निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्टॉक एक्सचेंज से संबंधित नहीं है? नेव, एनएसई, एपीओ, केपीओ। सिंपल है, केपीओ है ना, नॉलेज प्रोसेसिंग जो है हम इसे बोलते हैं, आउट, जिसे आउटसोर्सिंग बोलते हैं, है ना, ये नहीं होता है। केपीओ, बीपीओ ये सब नहीं होता है, ये सब जो है आपने सुना होगा केपीओ, बीपीओ, है ना, ये सब नहीं आता है स्टॉक एक्सचेंज में। एनएवी, एनएसई, आईपीओ होता है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, है ना। अगला क्वेश्चन क्या है, the capital market in India is controlled by, किसके द्वारा होता है? भारत में पूंजी बाजार किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? Reserve bank of India, NABARD के द्वारा, stock exchange and security exchange board of India के द्वारा, या आईआरडीए के द्वारा। सिंपल है, अरे भाई कैपिटल मार्केट, स्टॉक मार्केट किसके द्वारा ये हम बोल सकते हैं कि कंट्रोल किया जाता है। सिंपल है, सेबी है, क्योंकि ये ग्राहकों की जो है हम बोल सकते हैं जो उन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया है, ठीक है, जो शेयर खरीदा उसकी रक्षा करता है और बहुत सारी चीज़ों के ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ता है। यानी इसका हिंदी में होता है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड, इसका मतलब होता है, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन है which among the following is not objective of SEBI. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन से सेबी का उद्देश्य नहीं है stock security exchange board of India का? टू रेगुलेट सिक्योरिटीज मार्केट, यानी प्रतिभूति बाजार को विनियमित करने के लिए, या फिर to protect interest of investor inventors, यानी अन्वेषकों के हितों की रक्षा के लिए, या फिर टू प्रमोट इंडिविजुअल बिजनेसेस, यानी व्यक्तिगत व्यवसायों को बढ़ावा देने के लिए, क्या to promote the to promote the development of the market, यानी बाजार के विकास को बढ़ावा देने के लिए। तो सिंपल सी इसका आंसर होगा, यानी टू प्रमोट इंडिविजुअल बिजनेसेस, व्यक्तिगत व्यवसायों को बढ़ावा देने के लिए। ये पहला, इसमें जो है, इसमें कौन नहीं है, पहले ध्यान देना, नॉट बोल रहा है, यानी ये सेबी का क्या उद्देश्य इसमें से नहीं है ये बोला गया, तो ये सी है। कभी सेबी ये इसका ये नहीं होता है टारगेट कि लोगों को बिजनेस बढ़े, अरे भाई इसको मार्केट को कंट्रोल करना है, सिंपल है ना। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सेबी क्या होता है यहाँ पे दिया है, आप पीपीटी में देख लीजिएगा। डिपार्टमेंट क्या होता है ये सारा देख लीजिएगा। तो इस प्रकार से हमारा वीडियो लेक्चर संपन्न हुआ और मुझे उम्मीद है कि आप सभी को वीडियो लेक्चर पसंद आई होगी। कोई अगर आप सुझाव देना चाहे कि वीडियो इस प्रकार का होना चाहिए और कोई कमेंट करना चाहे तो प्लीज़ आप करें, ठीक है, हम आपकी कमेंट को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ेंगे। धन्यवाद मित्रों।